JSSC CGL, मैं आपके चैनल के छात्रों के माध्यम से कह दूं कि मैं लंबी बातें नहीं करते हुए JSSC CGL आप पंद्रह दिन इंतजार करिए। JSSC CGL के छात्र पंद्रह दिन इंतजार करिए, लगातार फोन कॉल्स आ रहे हैं। मैं आपको गारंटी देता हूं कि परीक्षा फाइनल करवाऊंगा।
अच्छा, तीन तीन बार जो है सो लिया गया, लेकिन आज तक रिजल्ट प्रकाशित नहीं हो पाया। वो चाहे धांधली के विषय हो, चाहे और अन्य तमाम चीज, ब्रेकर जितने भी अरोड़ा रोड़ा आया है, लेकिन छात्रों का जीवन के साथ लोग खेल रहे हैं। सरकारें चेंज हो जाती है, सरकारें बदल जाता है, सरकार का अपना इलेक्शन, अपना सरकार बनाने का सही समय मिल जाता है, लेकिन छात्र के जीवन को बनाने का समय नहीं मिलता है। और आप लोग तमाम लोग प्रश्न उठाते हैं, बार बार जाते हैं, लेकिन झारखंड के छात्र क्या केवल मजाक बन के रहेंगे झारखंड में? आज के इंटरव्यू में आज हमारे साथ एक बार फिर से जेएसएससी अध्यक्ष श्री satnaryan sukla जी मौजूद हैं और लगातार JSSC CGL परीक्षा रद्द को लेकर के तमाम छात्र जो 6 लाख 7 लाख छात्र हैं झारखंड में, वो चिंतित हैं कि हमारा भविष्य क्या है, हमारा भविष्य अंधकार में तो नहीं चला गया। एक बार 8 साल के बाद प्रिपरेशन हुआ है। ऐसे में तमाम प्रश्नों का हल निकालने का प्रयास करेंगे satnaryan sukla जी से। सबसे पहले शुक्ला जी, स्वागत है आपका।
सर बहुत बहुत साधुवाद आपको अपने चैनल पे बुलाने का और ये जो मुद्दा है छात्रों का मुद्दा रखने का।
हम्म।
सर सबसे पहले हम बोलना चाहते हैं कि मैंने आज लेटर लिखा है, लेटर लिखा आप देख सकते हैं कि मैंने लेटर लिखा है माननीय मुख्यमंत्री से और माननीय राज्यपाल महोदय से मिलने के लिए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि सरकार
अ, शुक्ला जी थोड़ा सा रोक, रोकना चाहेंगे। आप लगातार बार बार लेटर लिखते हैं, बार बार आप अलग अलग ऑफिसेस विजिट करते हैं, वो चाहे कार्मिक सचिव हो चाहे जेएसएससी ऑफिस हो, लगातार जाते हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या झारखंड के JSSC CGL के जो अभ्यर्थी रहे हैं, लगातार 8 साल से प्रयास कर रहे हैं और अपना भविष्य तलाश करने का प्रयास कर रहे हैं, क्या उनका भविष्य संवार पाइएगा आप लोग?
सर इसी विषय के संदर्भ में हम आपके बीच आए हैं, ठीक है।
हम्म जी
सबसे बड़ा समस्या है कि हमने लेटर देते देते थक चुके हैं। आप देख रहे हैं कि JSSC CGL की परीक्षा कैंसिल ना, उसमें सरकार के भी अंग उसमें प्रभावित हैं, मतलब सेटिंग गेटिंग में।
जी
आप देख रहे हैं कि पीजीटी का रिजल्ट गोल, उसके साथ साथ कितने ऐसी परीक्षाएं हैं। सीजीएल के परीक्षा आठ साल के बाद अभी तक होने की कोई संभावना नहीं है। अभी तक चोर जो है ना, मतलब ये चोरी करते हुए अभी फाइनल पकड़ा ही नहीं। एसआईटी का गठन हुआ है, एसआईटी के गठन के बाद सरकार का भी कुछ अंग इसमें शामिल है। मैं बता दूं सर कि ये बहुत बड़ी निंदनीय विषय है जब हम इस बात के आपके समक्ष कर रहे हैं कि सबसे पहले JSSC CGL जो परीक्षा होने की संभावना अभी नहीं लग रहा है, उसके साथ पीजीटी रिजल्ट उसमें भी मतलब घपला होने की संभावना है, उसका भी रिजल्ट में मतलब ब्रेक लगने की संभावना है। उसके साथ साथ आपका जो टीसीएस जैसी कंपनी एग्जाम ली है, बच्चे जो भूख हड़ताल पर बैठे हैं आपका जेएसएससी जेई का, उसके साथ साथ कितने परीक्षा प्रभावित है, कितने परीक्षा प्रभावित हैं। जैसे आपका मैं बता दूं लेडी सुपरवाइजर कीट विभाग का, उद्योग विभाग का, ऐसे एलडीसी का, ऐसे कितने फॉर्म मतलब स्थगित है, मतलब फॉर्म भरा चुके हैं, एग्जाम को लेकर कतार में खड़े हैं कि कब हम एग्जाम देंगे, कब हम एग्जाम देंगे।
स्थगित है।
JSSC CGL, मैं आपके चैनल के छात्रों के माध्यम से कह दूं कि मैं लंबी बातें नहीं करते हुए JSSC CGL आप पंद्रह दिन इंतजार करिए। JSSC CGL के छात्र पंद्रह दिन इंतजार करिए, लगातार फोन कॉल्स आ रहे हैं। मैं आपको गारंटी देता हूं कि परीक्षा फाइनल करवाऊंगा।
JSSC CGL का परीक्षा तीन तीन बार जो है सो लिया गया, लेकिन आज तक रिजल्ट प्रकाशित नहीं हो पाया। वो चाहे धांधली के विषय हो, चाहे और अन्य तमाम चीज, ब्रेकर जितने भी अरोड़ा रोड़ा आया है, लेकिन छात्रों का जीवन के साथ लोग खेल रहे हैं। सरकारें चेंज हो जाती है, सरकारें बदल जाता है, सरकार का अपना इलेक्शन, अपना सरकार बनाने का सही समय मिल जाता है, लेकिन छात्र के जीवन को बनाने का समय नहीं मिलता है। और आप लोग तमाम लोग प्रश्न उठाते हैं, बार बार जाते हैं, लेकिन झारखंड के छात्र क्या केवल मजाक बन के रहेंगे झारखंड में?
सर इसी सब विषय को लेकर मैं देखिए खुद महामहिम से और मुख्यमंत्री से मिलने के लिए लेटर दिया है। हमें लगता है कि बहुत जल्द बुलावट आएगा, चूंकि अभी सरकार में उथल पुथल है। अगर मैं माननीय मुख्यमंत्री से मिलने जाऊंगा तो उनके कार्यकाल कितने बचे हैं? मात्र गिन के आठ दिन, उसमें दो महीना लोकसभा, दो महीना विधानसभा अपना जो चुनाव में जाएंगे। बच्चे के पास बच्चा छह महीना, कितने exam Jharkhand state student association ने संकल्प लिया कि पूरा कराएगा। सबसे पहले कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल सीजीएल, ये सीजीएल मैं बता दूं कि परीक्षा मैं अपने कंधे पे जिम्मेदारी ले रहा हूं। थोड़ा सा एसआईटी गठन का क्लियरेंस होने दीजिए, मैं <clears throat> मैं इस एग्जाम को करवाऊंगा। पीजीटी का रिजल्ट सॉरी पीजीटी का रिजल्ट जारी करवाने के लिए मैं बहुत अथक प्रयास करूंगा। उसके साथ जेएसएससी जेई का, उसके बाद नगर पालिका का, मैंने जितने परीक्षा हो चुके हैं उस सब विषय पर हम वार्ता करेंगे कि आप रिजल्ट दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं।
अभी आप किन किन पदाधिकारियों से मिलकर के बात करने का हल प्रयास करने का निकाला?
देखिए मैं लगभग इस राज्य के जितने भी बड़े पदाधिकारी, मुख्य सचिव, कार्मिक सचिव सबसे मिल चुके हैं। इवन मैं जेपीएससी के अध्यक्ष से भी मिला था, जो कैंसिलेशन की बात थी। मैं बोलना चाहता हूं कि मैं माननीय मुख्यमंत्री चंपाई दादा से मिलकर मैं ये चीज कहना चाहता हूं कि क्या ये सब परीक्षा आप करवा पाइएगा कि नहीं करवा पाइएगा, आप बता दीजिए। छात्र जाएंगे कमाने खाने, आपके पीछे क्यों इतना मरेंगे, अपना समय मूल्यवान क्यों बर्बाद करेंगे। झारखंड स्टेट स्टूडेंट एसोसिएशन के संगठन के पूरे सदस्य जो मेन मेन है लोग जाएंगे और मिल के ही सब प्रश्न को रखेंगे कि मैंने आपके समक्ष मैं बार बार रिपीटेशन कर रहा हूं, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल की परीक्षा आप करवा पाएंगे कि नहीं करवा पाएंगे फेयर, उसके बाद पीजीटी का रिजल्ट आप दीजिएगा कि नहीं दीजिएगा, नगर पालिका का रिजल्ट आप दीजिएगा कि नहीं दीजिएगा, जेएसएससी जेई का रिजल्ट दीजिएगा कि नहीं दीजिएगा। उसके साथ जो भी जो कतार में खड़े हैं परीक्षा देने वाले छात्र, जैसे आपका लेडी सुपरवाइजर हो गया जो हमारी महिलाएं बहने के लिए हैं, उसके बाद आपका बहुत सा कीट पालक का हो गया, ऐसे तीन चार एग्जाम है जो पेंडिंग एग्जाम लेने के लिए।
तो ये सबको लेकर हम लोग जाएंगे, पूछेंगे कि दादा इसको आप क्लियर करवाइए, आपका सरकार उथल पुथल चल रहा है, वो अलग विषय होता है।
अच्छा, अच्छा, देखना यह है रघुवर दादा से नहीं हो पाया, क्योंकि आठ साल, आठ साल समझ में आता है, आठ साल बहुत बड़ा कार्यकाल होता है। रघुवर दादा नहीं करा पाए, हेमंत दादा भी पार लग गए हैं। अब चंपई दादा के कार्यकाल में क्या JSSC CGL का रिजल्ट वाकई छात्रों को मिलेगा? पहले परीक्षा होगा तब ना रिजल्ट भैया, पहले परीक्षा तो करवाइए। छात्र का जीवन है, लोग मेहनत करते हैं सालों साल से, इस भरोसे से, इस आशा लगा करके कि आज हमारा नियुक्ति होगा, आज हमारा नौकरी मिलेगा, आज हमको नौकरी मिलेगा, झारखंड में हम अपना योगदान देंगे। लेकिन शायद झारखंड है और झारखंड का ये दुर्भाग्य है, ये तमाम छात्र नेतागण, चाहे आपकी बात करूं, आपकी बात करूं या तमाम लोग जो है सो लगातार छात्रों के हित के लिए आवाज उठाते हैं। अ, क्या कह रहे हैं शुक्ला जी?
मैं अंतिम शब्द मैं आपको कहना चाहता हूं कि मैं माननीय मुख्यमंत्री से मिलकर जेएसएससी का हाल उनको दिखाऊंगा, चाहे सारे परीक्षा का जो मैंने अभी चर्चा किया, अगर ये नहीं करा पाएंगे, अगर ये इनका सिस्टम फेल हो जाएगा तो जेएमएम का नस्ता नबूत हो जाएगा, छात्र इतने दुखदाई हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
ठीक है, अब अगला सरकार आएगा तो नया, मैं आपको सच्चाई बता दूं, अगला सरकार फिराक में है कि चंपाई दादा का सिस्टम फेल हो, मैं लगाऊंगा उन्नीस सौ पचासी, चाहे जो भी लगाना होगा, हमारे पक्ष विपक्ष इंतजार में बैठे हैं कि छात्र के आड़े हाथे किसी तरीके से सरकार ले आना है। अरे भैया, जो बच्चा का भविष्य बर्बाद हो रहा है, हमको लगता है कि मैं और हमारा संगठन, ये जितने भी जेएसएससी में विज्ञापन आ चुके हैं, मैं अपने आपके चैनल के माध्यम से अपने आत्मा पे हाथ रख के कसम खाता हूं कि मैं न्याय दिलाने के लिए सभी छात्रों को भरोसा करता हूं। जिस प्रकार जेपीएससी आया, उस प्रकार जेएसएससी में भी सारा परीक्षा क्लियर करवाने के लिए मैं अपने कंधे पे जिम्मेदारी उठाता हूं।
चलिए, आपके संकल्प को भी हम लोग देखेंगे और बहुत सारे मुख्यमंत्री का कार्यकाल जो है सो हमने बीतते हुए देखा है और झारखंड के छात्रों का जीवन बर्बाद होते हुए भी हमने देखा है। अब देखना यह है क्या चंपई दादा के कार्यकाल में, क्या चंपई दादा के कार्यकाल में झारखंड के छात्रों को वाकई में न्याय मिलेगा? खास करके JSSC CGL के उन तमाम छात्रों के लिए ये वीडियो समर्पित है जो लोग चाहते हैं कि हमारा जीवन सुधरे, हमारा जीवन JSSC CGL के परीक्षा से जो है सो संवरे। बाकी आप अपनी प्रतिक्रिया भी हमें जरूर रखें और सुझाव भी जरूर दें कि आप लोग क्या सोचते हैं और आप लोग क्या चाहते हैं और कितना जल्दी JSSC CGL का एग्जाम पुनः गठित हो, पुनः लिया जाए। अपनी प्रतिक्रिया और सुझाव जरूर रखें। नमस्कार, जय हिंद।